हम लोग देखेंगे past perfect continuous tense. ये भी टेंस सेम जैसे हम लोगों ने प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस देखा था। मेरे अगर आप लोगों ने मेरे पिछले वीडियो नहीं देखा है तो जाकर के आप देख लीजिए, उसमें मैंने आपको प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस के बारे में उसका रूल बनाने का रूल सब बताया था उसमें। हाँ, तो इसमें past perfect continuous tense को पहचानने का क्या नियम है? लास्ट में रहा था, रही थी, रहे थे, ये रहेगा विथ समय के साथ, उसमें समय भी रहेगा और इसके साथ साथ रहा था, रही थी, रहे थे, तो ये हो जाएगा आपका past perfect continuous tense. इसको बनाने का क्या रूल है? सब्जेक्ट रहेगा plus had been plus verb plus I N G plus for और सिंस प्लस ऑब्जेक्ट। मैंने फोर और सिंस का यूज अपने पिछले वीडियो में बताया है, तो आप लोग प्लीज़ प्लीज़ जा करके पीछे वाला वीडियो देख लीजिए। देखिए फॉर एग्जाम्पल, मैं सुबह से पार्क में टहल रहा था, तो आपका क्या हो जाएगा? मैं subject had been, had been verb हो गया आपका टहल। टहल को अगर जैसे कि मैंने बताया ऊपर में भी कि अगर वर्ब को पहचानना हो तो आप उस वर्ड को बोल करके देखिए, लास्ट में ना लाया करिए, जैसे कि टहल ना, तो ये वर्ड होता है, तो यहाँ पे ये आपका वर्ब हो गया, वर्ब लिख दिया, उसके साथ I N G लगा दिए। और कहाँ पे ऑब्जेक्ट आपका हो गया पार्क, तो हो जाएगा इन पार्क। कब से? सिंस मॉर्निंग, क्योंकि जो मॉर्निंग है वहाँ पे सिंस लगेगा। और इसका जैसे सिंस क्यों लगेगा ये आप पीछे वाले वीडियो में जाकर के देख सकते हैं। नेक्स्ट सेकेंड, हम सोमवार से स्कूल जा रहे थे, we had been going to school since Monday, तो यहाँ पे भी सिंस लगेगा। तो चलिए दोस्तों, मैंने पास्ट टेंस का आपको होल बता दिया है कि किस में क्या यूज करते हैं, तो आप लोग प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।